नमस्कार प्रिय मित्रों, आज मैं आपको कुंभ लग्न वालों के लिए जून 2022 का प्रेडिक्शन बताने जा रहा हूं। यह चार्ट है गोचर में घूम रहे ग्रहों का, जो अभी की ग्रहों की पोजीशन दिखा रहे हैं। पहले घर में शनि बैठे हैं, दुआ घर में मंगल और गुरु बैठे हैं। 27 जून को मंगल आपके तीसरे घर में चले जाएंगे। तीसरे घर में शुक्र और राहु बैठे हैं। 18 जून को शुक्र आपके चौथे घर में चले जाएंगे। चौथे घर में सूर्य और बुध बैठे हैं। 15 जून को सूर्य आपके पांचवें घर में चले जाएंगे। पांचवें, छठे, सातवें और आठवें घर में कोई ग्रह नहीं है। नौवें घर में केतु बैठे हैं। दसवें, ग्यारहवें और बारहवें घर में कोई ग्रह नहीं है। आपकी जन्म कुंडली में ग्रह अच्छी पोजीशन में होंगे तो आपको गोचर में घूम रहे ग्रहों का अच्छा फल मिलेगा। लेकिन अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रह खराब पोजीशन में होंगे तो गोचर के ग्रहों का अच्छा फल आपको नहीं मिल पाएगा। शनि आपके लग्नेश है और बारहवें घर के मालिक हैं। शनि आपके लग्न में ही बैठे हैं। शनि की तीन दृष्टियां होती हैं, तीसरी, सातवीं और दसवीं। पति पत्नी में वाद विवाद होंगे। पिता के साथ रिलेशन खराब होंगे। जिन लोगों की शादी में पहले से प्रॉब्लम चल रही थी उनकी शादी टूट भी सकती है या डिवोर्स भी हो सकते हैं। आपके कार्यस्थल पर आपके सीनियर और बॉस के साथ रिलेशन खराब होंगे। सब कार्य विलंब से होंगे। कोई भी काम वक्त पर ना होने की वजह से नौकरी और बिजनेस में चिंता बनी रहेगी। नौकरी में ट्रांसफर हो सकता है। स्टूडेंट की पढ़ाई अच्छी रहेगी। शनि के उपाय के लिए दिन में फाइव बार हनुमान चालीसा के पाठ करें और पीपल के वृक्ष को पानी चढ़ाएं। शुक्र आपके चौथे और नववें घर के मालिक हैं। शुक्र की एक दृष्टि होती है और वह है सातवीं दृष्टि। शुक्र आपके तीसरे घर में राहु के साथ बैठे हैं। आपके पराक्रम में वृद्धि होगी। आपके पराक्रम से ही आपको सक्सेस मिलेगी। मंगल आपके तीसरे और दसवें घर के मालिक हैं। मंगल की तीन दृष्टियां होती है, चौथी, सातवीं और आठवीं। मंगल आपके दूसरे घर में बैठे हैं। आपकी स्पीच कड़वी हो जाएंगी, लेकिन गुरु मंगल के साथ होने से आपके परेशानियों को गुरु कम करेंगे। संतान से वाद विवाद हो सकते हैं। संतान के साथ प्यार मोहब्बत से पेश आए। प्यार मोहब्बत में वाद विवाद हो सकते हैं। अपने खाने पीने पर ध्यान रखें, अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, योग और ध्यान करें। मंगल और गुरु एक साथ होने से गुरु के बल में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से आपके पैसों की सेविंग हो पाएगी। पैतृक संपत्ति में वाद विवाद चल रहा था तो उसमें आपकी जीत हो सकती है। शराब या किसी तरह का नशा करके व्हीकल ड्राइव न करें। बुध आपके पांचवें और आठवें घर के मालिक हैं। बुध आपके चौथे घर में बैठे हैं।
घर परिवार में मेहमानों का आगमन होगा। भौतिक सुखों में बढ़ोतरी होगी। सूर्य आपके सातवें घर के मालिक हैं। सूर्य की एक दृष्टि होती है और वह सातवीं दृष्टि। सूर्य आपके चौथे घर में बैठे हैं। आपकी मां की हेल्थ खराब हो सकती है। उनकी जोड़ों में दर्द हो सकता है। सरकारी नौकरी करने वाले और पॉलिटिक्स से जुड़े हुए लोगों के लिए बहुत ही अच्छा समय है। सूर्य जब मंगल के नक्षत्र में होंगे, तब आपके जीवन में थोड़ा संघर्ष बढ़ जाएगा। राहु और केतु डेढ़ साल के बाद राशि बदलकर राहु आपके तीसरे घर में और केतु आपके नववें घर में आ गए हैं। राहु तीसरे घर में अच्छे फल देते हैं। अचानक बहुत बड़ा धन लाभ भी हो सकता है। छोटे भाई बहनों के साथ रिलेशन खराब होंगे। बेकार की भागदौड़ होगी, पड़ोसियों के साथ मतभेद होंगे। केतु नवमे घर में बैठकर आपको आध्यात्मिक बनाएंगे। धार्मिक यात्राएं होंगी। केतु आपके लग्न को देखकर आपके मन को भ्रमित करेंगे। आप कोई भी गलत डिसीजन ना ले, नहीं तो बाद में आपको पछतावा होगा। अपनों से बड़ों का आदर करें और उनका सम्मान करें। तो यह था कुंभ लग्न वालों के लिए जून 2022 का प्रेडिक्शन। ऐसी और भी जानकारी के लिए देखते रहें हमारी चैनल। नमस्कार।